Brought to you by ITC Sunrise मसाले, स्वाद बिहार का।
देखिए, बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर के बिहार की सारी पार्टियां एक्टिव है, अपनी तैयारी में जुटी है। एक तरफ जहां बीजेपी सदस्यता अभियान चला रही है तो दूसरी तरफ तेजस्वी यादव कार्यकर्ता संवाद यात्रा पर निकले हुए हैं। अब ऐसे में आपको बता दें कि बीजेपी के बाद राष्ट्रीय जनता दल भी सदस्यता अभियान की शुरुआत करने वाली है। जी हाँ, देखिए जिस तरीके से जेपी नड्डा पटना पहुंचे थे और उन्होंने इस सदस्यता अभियान को आ, कह सकते हैं तूल दिया था बिहार में, और आ, बिहार बीजेपी जो है वो एक करोड़ सदस्य बनाने के लिए निकल पड़ी है और आ, ये अभियान उनका दो सितंबर से चल रहा है, सत्रह इस पूरे महीने चलने वाला, और इस पूरे महीने में बिहार बीजेपी एक करोड़ सदस्य बनाने का टारगेट पूरा करेगी। वहीं दूसरी तरफ लालू प्रसाद यादव भी अब सदस्यता अभियान चलाने वाले हैं। जी हाँ, देखिए बीजेपी से कहीं राजद पीछे न रह जाए, बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर के लालू प्रसाद यादव कोई चूक नहीं चाहते हैं, इसलिए 17 सितंबर से लालू प्रसाद यादव भी यानी कि राष्ट्रीय जनता दल भी सदस्यता अभियान चलाने वाली है। सबसे पहले लालू प्रसाद यादव आरजेडी की सदस्यता लेंगे, उसके बाद तमाम जो उनके पार्टी के नेता हैं वो भी अपने पार्टी के सीनियर नेताओं से पार्टी की सदस्यता लेंगे। उसके बाद तमाम अलग अलग जिलों में जो प्रभारी बनाए गए हैं राष्ट्रीय जनता दल के, वो सदस्यता अभियान चलाएंगे। सदस्यता अभियान के लिए भी अलग प्रभारी जो है वो नियुक्त किए जाएंगे। उन तमाम राजद के बड़ी वरीय नेताओं को ये जिम्मेदारी दी जाएगी कि वो अपने ज़िले में सदस्यता अभियान को बढ़ा बढ़ावा दें और सदस्यता अभियान में ढेर सारे सदस्यों को जो है राष्ट्रीय जनता दल में जोड़ने का काम करें। देखिए जिस तरीके से बीजेपी एक करोड़ का टारगेट पूरा करना चाहती है, उसी तरह राजद का टारगेट एक करोड़ से ऊपर का होगा, क्योंकि राजद अपने आप को बिहार में बड़ी पार्टी बनाना चाहती है। राष्ट्रीय जनता दल के नेताओं ने कई बार कहा है कि राजद बिहार की सबसे बड़ी पार्टी है और आने वाले चुनाव में भी राष्ट्रीय जनता दल ही बिहार की नंबर वन पार्टी होगी। उसको लेकर के देखिए सदस्यता अभियान की शुरुआत लालू प्रसाद यादव करने जा रहे हैं। लालू प्रसाद यादव के साथ साथ तेजस्वी यादव और तमाम जो राजद के बड़े नेता हैं उनके ऊपर इस सदस्यता अभियान को लेकर के जिम्मेदारी होगी। सबसे पहले बीजेपी ने बिहार में सदस्यता अभियान की शुरुआत की है। लालू प्रसाद यादव ने देखा कहीं उनकी पार्टी पीछे न रह जाए, क्योंकि 2025 का विधानसभा चुनाव से पहले कोई भी कसर जो है छोड़ना नहीं चाहती है राष्ट्रीय जनता दल। बीजेपी को हराने के लिए, एनडीए सरकार को सत्ता से बाहर करने के लिए, इंडिया गठबंधन को जीत दिलाने के लिए राष्ट्रीय जनता दल जो है वो अभी से तैयारी में लग गई है। तेजस्वी यादव एक तरफ यात्रा कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ देखिए कि सदस्यता अभियान को लेकर के भी अब राजद एक्टिव हो गई है। सत्रह सितंबर से राष्ट्रीय जनता दल ये सदस्यता अभियान की शुरुआत करने वाली है। अनिकेत कुमार, बिहार तक, पटना।